Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 7 जून से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताती हूँ। आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। यह आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। अपने उद्देश्य में ईमानदारी से लगे रहना ही सफलता का रहस्य होता है। तो इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the new Director General of Bureau of Civil Aviation Security? नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा जुल्फिकार हसन बने हैं। ए इसका करेक्ट आंसर है। इनके बारे में डिटेल से बात करें तो ये वरिष्ठ आईपीएस ऑफिसर है जुल्फिकार हसन और इनको अब नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो का नया जो महानिदेशक है ये अपॉइंट किया गया है। जुल्फिकार हसन को जो इनका कार्यकाल है 31/10/2024 तक, उनके रिटायरमेंट तक ये कार्यकाल इनका रहने वाला है। और ये पश्चिम बंगाल कैडर 1988 बैच के आईपीएस ऑफिसर है। जुल्फिकार हसन दिल्ली में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के विशेष महानिदेशक के रूप में ये कार्यरत है। और नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की हम बात करें तो ये नागरिक उड्डयन मंत्रालय के तहत कार्य करता है और इसे सिविल एविएशन ऑपरेशन के लिए सुरक्षा संबंधी जो प्रोटोकॉल है इसको तैयार करने का काम इसको सौंपा जाता है। बीसीएएस की बात करें, bureau of civil aviation security की, इसकी जो स्थापना है ये जनवरी 1978 के अंदर हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली के अंदर मिलेगा। टॉप 5 नेशनल अपॉइंटमेंट्स को चलिए हम रिवाइज कर लेते हैं। New president of Institute of Chartered Accountants of India, तो ये बने हैं Debashish Mitra. New chief justice of Madras high court, तो ये है Munishwar Nath Bhandari. New chairman of staff selection board, तो ये बने हैं S Kishore. New secretary of financial service department, तो ये है Sanjay Malhotra. New agriculture security in agriculture and farmer welfare department, तो ये बने हैं Manoj Ahuja. Second number question है, where has India's first and Asia's largest liquid mirror telescope been installed? Bharat का पहला और एशिया का सबसे बड़ा तरल दर्पण दूरबीन कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये उत्तराखंड के अंदर स्थापित किया गया है। चलिए इसके बारे में हम डिटेल से बात करें, ये क्या चीज है।
तो देश में पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप और एशिया में सबसे बड़ा उत्तराखंड में एक पहाड़ी देव स्थल के ऊपर कमीशन इसे किया गया था। और ये अब सुपरनोवा गुरुत्वाकर्षण लेंस और अंतरिक्ष मलबे और क्षुद्र ग्रहों जैसी क्षणिक या परिवर्तनशील वस्तुओं की पहचान करने के लिए और हेड आकाश पर ये नजर रखने वाला है। इंडियन लिक्विड मिरर टेलीस्कोप क्या है? आकाश का सर्वेक्षण करने में ये हेल्प करेगा, जिससे कई आकाश गंगाओं और अन्य खगोलीय जो स्रोतों का अवलोकन करना संभव हो जाएगा, जो केवल ऊपर से गुजरने वाले आकाश की पट्टी को घूरते हैं। भारत, बेल्जियम और कनाडा के खगोलविदों द्वारा निर्मित उपन्यास उपकरण प्रकाश को इकट्ठा करने और फोकस करने के लिए लिक्विड मरकरी की एक पतली फिल्म से बना एक चार मीटर व्यास ये घूर्णन दर्पण है। यह नैनीताल जिले उत्तराखंड में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग भारत सरकार के तहत एक स्वायत्त संस्थान Aryabhatta research institute of observation sciences के देवस्थल वेदशाला परिसर में 2450 मीटर की ऊंचाई पर इसे बन, स्थित किया गया है। उत्तराखंड की हम बात करें तो जो इसकी स्थापना है ये 9 नवंबर 2000 को हुई थी और इसकी जो कैपिटल है ये देहरादून है। चीफ मिनिस्टर यहाँ के कौन है? पुष्कर सिंह धामी है। गवर्नर है गुरमीत सिंह। चीफ जस्टिस यहाँ के है Vipin Sanghai. Two neighbouring state of Uttarakhand की बात करें तो यह है हिमाचल प्रदेश और Uttar Pradesh. Uttarakhand has two neighbouring countries तो यह है तिब्बत और नेपाल। थर्ड नंबर क्वेश्चन है who has been appointed by social media company Meta as its new chief operating officer? Social media company Meta ने किसे अपना नया मुख्य परिचालन अधिकारी नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है जेवियर ओलिवन को। 20 का करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो जेवियर ओलिवन मेटा प्लेटफॉर्म्स के वर्तमान मुख्य विकास अधिकारी ये हैं और शेरिल सैंडबर्ग के पद से हटने के बाद में कंपनी के मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में ये कार्यभार अपना संभालने वाले हैं। ओलिवियन कई वर्षों से मेटा के साथ में है, जिसे पहले फेसबुक के नाम से जाना जाता था और इसके विस्फोटक विस्तार में इन्होंने योगदान दिया है। ओलिवेन बुनियादी ढांचे और कॉरपोरेट विकास को जारी रखते हुए विज्ञापन और व्यावसायिक उत्पादों के लिए ये जिम्मेदार होने वाले हैं। मेटा की हम बात करें, Meta is the new name of Facebook, मतलब इसका जो पुराना नाम था ये क्या था? फेसबुक था। It is a social media company और इसकी स्थापना 2004 के अंदर हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये कैलिफोर्निया यूएसए के अंदर है और इसके जो सीईओ है ये है मार्क जुकरबर्ग। चलिए टॉप इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। New president of International Olympic Committee athletes commission, तो ये बने हैं Emma Terho. New vice chairman of International Telecommunication Union Management Council Committee, तो ये बनी है अपराजिता शर्मा। फर्स्ट वुमन जज ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट, तो ये है Ayesha Malik.
EU parliament new chair of, तो ये है Roberta Metsola. First black woman जज ऑफ यूएस सुप्रीम कोर्ट, तो ये बनी है Ketanji Brown Jackson. Four number question है, which American student of Indian origin has won America's prestigious spelling bee competition 2022? भारतीय मूल की किस अमेरिकी छात्रा ने अमेरिका की प्रतिष्ठित स्पेलिंग बी प्रतियोगिता 2022 जीत ली है? तो ये जीत ली है हरिनी लॉगन ने। 20 का करेक्ट आंसर होगा। विक्रम राजू के खिलाफ जबरदस्त टक्कर में वह चार शब्दों से चूक गई, जिसमें एक ऐसा शब्द भी था जो उन्हें खिताब दिला सकता था। पहले कड़े ट्राई ब्रेकर के मुकाबले में हरिनी ने आखिरकार ये जो खिताब है ये हासिल कर लिया। सेंट एंटोनियो टेक्सास में आठवीं कक्षा की ये तेरह वर्षीय छात्रा है। इन्होंने 90 सेकंड के स्पेल ऑफ के दौरान 21 शब्दों की स्पेलिंग व अर्थ सही सही बताया और विक्रम राजू को इन्होंने छह अंक से हरा दिया है। हरिनी स्पेलिंग प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले प्रतिभागियों में से एक है और अपनी शिष्टता और सकारात्मकता के कारण वह आयोजन स्थल पर मौजूद सभी लोगों की पसंदीदा बनकर ये उभरी, जिन्होंने पचास हजार डॉलर से अधिक की जो नगद और जो पुरस्कार इन्होंने जीत लिया है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, which social media company has launched a new feature called Amber Alert to find missing children? किस सोशल मीडिया कंपनी ने लापता बच्चों को खोजने के लिए एम्बर अलर्ट नामक नया फीचर लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है इंस्टाग्राम के द्वारा लॉन्च हुआ है। ए इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो इंस्टाग्राम ने लापता बच्चों को खोजने की मदद के लिए अलर्ट फीचर को लॉन्च किया है। फोटो शेयरिंग ऐप ने फीचर को स्थापित करने के लिए विश्व स्तर पर विभिन्न संगठनों के साथ में इन्होंने भागीदारी की है। यह जो फैसिलिटी है ये यूजर्स के इंस्टाग्राम फीड पर लापता बच्चों के बारे में जो डिटेल है ये इसे शो करेगा यदि वे एक विशिष्ट क्षेत्र के अंदर है जहां एक सक्रिय खोज हो रही है। इंस्टाग्राम उपयोगकर्ताओं को उनके आईपी पते और स्थान सेवाओं जैसी जानकारी के आधार पर अलर्ट दिखाएगा। ये नोट किया गया है कि फोटो और वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म के अलावा एम्बर अलर्ट 2015 से फेसबुक पर उपलब्ध है और इंस्टाग्राम ने अलर्ट फीचर को रोल आउट करना शुरू कर दिया है। यह आने वाले हफ्तों में 25 देशों में उपलब्ध होगा और ये कहते हुए कि यह उन्हें और देशों में लाने के लिए काम कर रहा है। चलिए टॉप फाइव ऐप्स को हम रिवाइज करें। Which multinational technology company has launched Play Pass subscription for Android device user in India? तो ये कौन सा बना है? गूगल है। Who has launched Kalam website to support and encourage local literature? तो ये किसने लॉन्च किया है? ओम बिरला के द्वारा। ये स्पीकर ऑफ लोकसभा है, तो इनके द्वारा ये जो ऐप है ये लॉन्च किया गया है।
Which company will launch a super app named Neo to expand the digital division? तो ये लॉन्च किया गया है टाटा ग्रुप के द्वारा। Which state has launched a digital online library e Kitab Kosh has been launched in? तो ये जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लॉन्च किया गया है। The police of which state और union territory has become the first police in India to introduce smart card arms licence? तो ये दिल्ली पुलिस के द्वारा लॉन्च किया गया है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, which state government has announce to name colonies and roads after Baba Saheb Ambedkar? किस प्रदेश सरकार ने कॉलोनियाँ और सड़कों का नाम बाबा साहेब अंबेडकर के नाम पर रखने की घोषणा की है? तो ये दिल्ली के अंदर की गई है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। हरिजन शब्द के इस्तेमाल के खिलाफ सलाह देने वाली केंद्र सरकार की गाइडलाइन का पालन करते हुए दिल्ली सरकार कॉलोनियाँ और गलियों के नाम से हरिजन शब्द की जगह उनका नाम बाबा साहेब अंबेडकर के नाम पर रखने की तैयारी में है। और इसी क्रम के अंदर समाज कल्याण मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने दिल्ली सरकार की सभी सड़कों और कॉलोनियों का नाम हरिजन से बदलकर डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर करने का प्रस्ताव पेश किया है। समाज कल्याण मंत्री ने इस प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए संबंधित विभागों के अधिकारियों के साथ इस संबंध में एक महत्वपूर्ण बैठक की अध्यक्षता की और इस पर एक अधिसूचना जारी की। दिल्ली सरकार राष्ट्रीय राजधानी में रहने वाले एससी, एसटी और ओबीसी समुदायों के उत्थान के लिए ये प्रयासरत है। चलिए दिल्ली की बात करें तो विनय कुमार सक्सेना दिल्ली के न्यू लेफ्टिनेंट गवर्नर बने हैं। Delhi government sign a knowledge sharing agreement with the Punjab government. The education song इरादा कर लिया है हमने has been release in Delhi. The Delhi government constitute a field task force for the rehabilitation of homeless children. जो पपेट फेस्टिवल है ये ऑर्गेनाइज करवाया गया है दिल्ली के अंदर। और जो स्कूल हेल्थ क्लिनिक्स है इनका जो इनोग्रेशन है ये दिल्ली के अंदर किया गया है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, who has taken over as a full time member of SEBI? किसने सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो ये ग्रहण किया गया है अश्विनी भाटिया के द्वारा। 20 का करेक्ट आंसर है। अश्विनी भाटिया ने बाजार नियामक भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी, जिसका फुल फॉर्म क्या है, security and exchange board of India, तो इसके जो पूर्णकालिक सदस्य के रूप में इन्होंने अपना जो कार्यभार है ये संभाला है। भाटिया पहले राज्य के स्वामित्व वाले भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निदेशक ये थे। भाटिया के शामिल होने के बाद सेबी के पास अब तीन।
डब्ल्यूटीएम है और सरकार ने अभी चौथे सदस्य की नियुक्ति नहीं की है। सेबी की वर्तमान चेयरपर्सन कौन है? माधवी पुरी बुच है और इन्हें डब्ल्यूटीएम के रूप में कार्यरत 4 अक्टूबर 2021 को समाप्त होने और जी महालिंगम के 8 नवंबर 2021 को कार्यकाल छोड़ने के बाद से बाजार नियामक ने पिछले सात महीने में सिर्फ दो डब्ल्यूटीएम के साथ में इन्होंने काम किया है। सेबी की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को और Security and Exchange Board of India इसकी फुल फॉर्म है और हेडक्वार्टर इसका मुंबई के अंदर है और एजेंसी एग्जीक्यूटिव कौन है अभी? माधवी पुरी बुच है, चेयरमैन है ये सेबी की। चलिए टॉप फाइव नेशनल अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज करें। New CEO of IndiGo Airlines तो ये बने हैं Peter Elbers. New chairman of Indian Stock Exchange Bombay Stock Exchange तो ये बने हैं S S Mundra. New chairman and managing director of Grameen Electrification Corporation Limited तो ये बने हैं Vivek Kumar Dewangan. New director of Central Coalfield Limited तो ये है Ram Babu Prasad. New chairman of Central Board of Secondary Education तो ये बने हैं Nidhi Chhibber. एट नंबर क्वेश्चन है, who has inaugurated the 59th General Conference of All India Ayurveda Mahasammelan? Akhil Bharatiya Ayurveda Mahasammelan के उनसठवें महाअधिवेशन का जो उद्घाटन है ये किसने किया है? तो इसका जो उद्घाटन है ये जो भारत के राष्ट्रपति है श्री रामनाथ कोविंद, इनके द्वारा किया गया है। इसका करेक्ट आंसर होगा। भारत के जो राष्ट्रपति है श्री रामनाथ कोविंद, इन्होंने मध्य प्रदेश के उज्जैन में अखिल भारतीय आयुर्वेद महासम्मेलन के उनसठवें महाअधिवेशन का इन्होंने उद्घाटन किया है। और आयुर्वेद का अर्थ संस्कृत में क्या है? जीवन का विज्ञान है। दुनिया भर में विभिन्न प्रकार की चिकित्सा प्रणालियों का वर्णन करने के लिए पेथी शब्द का प्रयोग किया जाता है और ये किसी बीमारी के प्रकट होने के बाद उसके इलाज की विधि को संदर्भित किए करता है। और भारत सरकार ने समय-समय पर भारतीय चिकित्सा प्रणालियों की रक्षा और उन्हें बढ़ावा देने के लिए कई उपाय किए हैं। महाधिवेशन आयुर्वेद आहार स्वस्थ भारत की नींव इस बार का जो थीम है इस कन्वेंशन का ये रखा गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, when is the International Day of Children Victims of Aggression observed? आक्रामकता के शिकार बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 4 जून को। 20 का करेक्ट आंसर है। हर साल 4 जून को संयुक्त राष्ट्र दुनिया भर में शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक शोषण के शिकार बच्चों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए आक्रामकता के शिकार मासूम बच्चों का जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये मनाता है। और आक्रमण के शिकार मासूम बच्चों का पहला अंतर्राष्ट्रीय जो दिवस है ये 19 अगस्त 1982 को ये मनाया गया था और उस समय जो ये दिन था ये लेबनान युद्ध के पीड़ितों पर ये केंद्रित था। उन्नीस के लेबनान युद्ध में फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन और इजराइल डिफेंस फोर्सेज के बीच बार बार हमले और पलटवार के बाद इजराइल की सेना ने दक्षिणी लेबनान पर आक्रमण किया और ये दिन बच्चों और उनके अधिकारों की रक्षा के प्रति संयुक्त राष्ट्र की प्रतिबद्धता की पुष्टि करता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के संकल्प E S seven upon eight के तहत निर्णय लिया गया कि प्रत्येक साल 4 जून को ये जो दिवस है ये मनाया जाएगा। टॉप डेज को रिवाइज करें तो हमने पिछले मंथ 9 मई को मनाया था गोपाल कृष्णा गोखले जयंती, महाराणा प्रताप जयंती मनाई थी। 10 मई को हमने वर्ल्ड ल्यूपस डे मनाया है। 11 मई को हमने नेशनल टेक्नोलॉजी डे के रूप में सेलिब्रेट किया है। 12 मई को हमने इंटरनेशनल प्लांट हेल्थ डे, 14 मई को वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे, 15 मई को हमने इंटरनेशनल फैमिली डे मनाया था। 16 मई को इंटरनेशनल लाइटिंग डे और नेशनल डेंगू डे के रूप में मनाया है। 17 मई को हमने world telecommunication and information society day के रूप में सेलिब्रेट किया है। टेन नंबर क्वेश्चन है, who has won the best project award at the United Nations World Summit? किसने संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ परियोजना का पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है मेघालय ने। सी इसका करेक्ट आंसर है। मेघालय सरकार की ई प्रस्ताव प्रणाली की प्रमुख पहल मेघालय एंटरप्राइज आर्किटेक्ट के हिस्से के हिस्से ने स्विट्जरलैंड के जिनेवा में एक प्रतिष्ठित UN award world summit on the information society forum पुरस्कार जो है इन्होंने जीता है। आईटीयू के महासचिव होलिन जाहो ने जिनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित डब्ल्यूएसआईएस फोरम पुरस्कार 2022 में मुख्यमंत्री कॉनराड के संगमा को विजेता पुरस्कार इन्होंने प्रदान किया और इसके बाद जिनेवा स्विट्जरलैंड में अंतिम पुरस्कार के लिए आमंत्रित किए गए सर्वश्रेष्ठ 90 परियोजनाओं का चयन करने के लिए मतदान हुआ और मेघालय ने ऑस्ट्रेलिया, चीन, अर्जेंटीना, तंजानिया की परियोजनाओं के साथ चुनाव लड़ा और मेघालय को श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ परियोजना के रूप में घोषित किया गया था और मेघे इस वर्ष विजेता पुरस्कार जीतने वाली भारत की एकमात्र ये परियोजना है। मेघे परियोजना के बारे में हम बात करें इस प्रोजेक्ट के बारे में, तो जो मेघे प्रोजेक्ट योजना है ये मेघालय सरकार द्वारा कार्यान्वित की जा रही है और इस परियोजना में कई घटक हैं, जैसे सरकार से नागरिक या व्यावसायिक सेवाएं, सरकार से कर्मचारी सेवाएं और सरकार से सरकारी सेवाएं इसके अंदर इंक्लूड है। मेघालय की बात करें, the living root bridge of Meghalaya has been included in the UNESCO world heritage जो लिस्ट है इसके अंदर इसको शामिल किया गया है। जो यहाँ की लिविंग रूट ब्रिज है इनको Meghalaya will host the eighty third national table tennis championship 2022।
तो ये जो है, जो 83 नंबर का जो नेशनल टेबल टेनिस चैंपियनशिप जो होने वाला है उसको होस्ट करने वाला है। चलिए 4 जून के जो एमसीक्यू है उन्हें हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है एस एल थाउसेन बन गए हैं। 20 का करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, पाकिस्तान के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार सितारा ए पाकिस्तान 2022 से किस क्रिकेटर को सम्मानित किया गया है? तो ये जो पुरस्कार दिया गया है ये वेस्ट इंडीज के जो पूर्व कप्तान थे डैरेन सेमी, इनको दिया गया है। 20 का करेक्ट आंसर होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कागजी स्टाम्प पेपर का चलन समाप्त करने के लिए ई स्टाम्प सुविधा को शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा पंजाब सरकार ने ये स्टार्ट की है। सी इसका करेक्ट आंसर है। फोर नंबर क्वेश्चन है, रक्षा मंत्रालय ने स्वदेशी Astra M K I beyond visual range missile और उससे संबंधित उपकरणों की आपूर्ति के लिए किस भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये हुए हैं भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के साथ में। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। फाइव नंबर क्वेश्चन है, भारतीय डाक विभाग ने पहली बार पायलट परियोजना के तहत कहां पर ड्रोन की मदद से डाक पहुंचाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जो डाक पहुंचाई गई है ये गुजरात के जो कच्छ है यहाँ पे पहुंचाई गई है। ए इसका करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय युवा महिला उद्यमी ने टाइम्स बिजनेस पुरस्कार 2022 जीता है? तो ये जीता है रश्मि साहू ने जीता है। ए इसका करेक्ट आंसर है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने लगातार 20 साल तक यूनिसेफ के सद्भावना राजदूत बने रहने का जो रिकॉर्ड है ये बनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर है सचिन तेंदुलकर ने ये रिकॉर्ड बनाया है। 20 का करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, एशिया कप हॉकी 2022 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो जो हॉकी टीम है इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल जीता है। सी इसका करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, यूनिसेफ के कोवैक्स के तहत कोविड टीकों का शीर्ष प्राप्तकर्ता कौन बना है? तो ये बना है बांग्लादेश। 20 का करेक्ट आंसर है। टेन नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने पेंशन भोगियों के डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र के लिए आईबीपी के साथ में समझौता किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जो समझौता हुआ है ये तमिलनाडु गवर्नमेंट के साथ में किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये था 4 जून का StudyGlows क्वेश्चन। विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया जाता है 17 मई को ये मनाया जाता है।
हमारे जीवन के अंदर जो संचार है इसकी बहुत ही इम्पोर्टेंस ये बनाता है। बिना इसके जो हमारे संसार की जो कल्पना है ये भी नहीं की जा सकती और संचार के द्वारा ही लोग एक दूसरे से क्या करते हैं, जुड़े रहते हैं। और इसी के महत्व के बारे में जो अवेयरनेस है ये क्रिएट करने के लिए जो वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन डे है ये मनाया जाता है और ये 17 मई को मनाया जाता है। और ये है आप लोगों के लिए आज का study gloss question. Hindustan petroleum corporation limited के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बन गए हैं? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी। यहाँ जाकर आप जो क्वेश्चन है इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा और क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी आपके डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.